कहते हैं मेहनत किया जाए तो क्या कुछ हासल नहीं किया जा सकता आज का हमारा वीडियो विद्धु जमाल पड़ है वो विद्धु जमाल जिन्हें इंडिया का चैकी चन बोला जाता है विद्धु जमान का जन्म 10 दिजमर 1980 को साली मार्ज जम्मु कासमेन में हुआ था इनके पिता एक आर्मी आफिसर थे इसलिए ये एक जगह नहीं रह पाते थे क्योंकि इनके पिता का ट्रांसफर समय समय पर होता रहता था विद्ध कुल तीन भाई बैन है ये बच्पन से बहुत फूर दिली तो थे ही पढ़ाई में ही बहुत अच्छे थे विद्ध जब चार साल के थे तब हुँ मम्मी पापा के साथ केरल में रने रगे जहां उनकी मम्मी उनको एक आसर मिले जाती थी जहां पढ़ाई के साथ साथ मार्सलाट फी सिखाया जाता था इसका मतलब यह है कि लोग विदुत जमाल को एक्सन एक्टर और मार्सलाट के लिए जानते हैं उसकी सुरुवात उन्होंने चार साल के उमर से ही कर दी थी इससे पहले कि विदुत बड़े होते उनके पिता दुनिया छोड़ कर जा चुके थे जब वो 13 साल के हुए तब वही माचल पर्देश में आर्मी स्कूल में एडविशन कराया गया जहां से उन्होंने आगे के पढ़ाई सुरू की विदुत जमाल ने अपना गर्जवेशन मारसल आर्ट से किया हुआ है विदुत को महावली हलुमान में और बहुती धर्मन में बहुती बिस्वास है विदुत अपनी मारसल आर्ट की डिगरी पूरा करने के बाद 25 अलग अलग देशों में like परदर्सन किया है उन्हें अलग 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 देशों में खास फिजिक्स और अलग अलग तरक के मारसल आर्ट के लिए बुलाया जाता था इसके साथ साथ उन्होंने अपने मौडलिंग करीर को जारी रखा और उन्हें 2004 में किसी फिल्म के पीछे डांस करने का मौगा मिला विदूत जमाल की फिल्मों में एंट्री एक तेलू फिल्म से हुई उनकी पहले मूवी 2011 में जुनियर एंटियार की सक्ती मूवी थी इंदी और तेल्गू में काफे फिल्में की लेकिन विदूत को पाचान उन्हें थी कमांडर मूवी से मिली इसके बाद उन्हें एक के बाद एक मूवी मिलते गए और वो बॉल्लिवूड में एक एक्सन हीरो के तोर पे जाने जाने लगे ये थी विद्दू जमालकी पॉलीवड में चर्णी हमारी साथ